नमस्कार, आप देख रहे हैं ek news24 और मैं हूं वरीशा आपके साथ। लोकसभा चुनाव 2024 के बीच Lalu Yadav को बड़ा झटका लगा है। खास दोस्त का बेटा अब जाएगा Nitish Kumar के साथ। Lalu Yadav के करीबी prabhunath singh के बेटे randhir singh टिकट नहीं मिलने पर आरजेडी से इस्तीफा दे रहे हैं। अब वो 14 मई को जेडीयू में शामिल होंगे। उनके पिता झारखंड के जेल में उम्र कैद की सजा काट रहे हैं। आरजेडी प्रमुख Lalu Yadav के करीबी prabhunath singh के बेटे randhir singh ने राजद छोड़ दिया है। वे 14 मई को Nitish Kumar की पार्टी जेडीयू में शामिल होंगे। बताया जा रहा है कि randhir singh टिकट नहीं मिलने से नाराज चल रहे थे। गौरतलब है कि randhir singh के पिता prabhunath singh फिलहाल आजीवन कारावास की सजा काट रहे हैं। prabhunath singh Lalu Yadav के खास लोगों में शामिल रहे हैं। ऐसे में लोकसभा चुनाव के बीच randhir singh जेडीयू में शामिल होने का बड़ा फैस-, बड़ा झटका माना जा रहा है। आरजेडी से नाराज चल रहे थे रणधीर। पूर्व सांसद और आरजेडी के वरिष्ठ नेता prabhunath singh के बेटे और पूर्व विधायक randhir singh maharajganj संसदीय क्षेत्र से राजद से टिकट नहीं मिलने से नाराज थे। बताया जा रहा है कि इसी कारण उन्होंने आखिरकार Lalu Yadav की राजद छोड़ने का फैसला किया है। वे 14 मई को अपने समर्थकों के साथ जेडीयू में शामिल होंगे। बता दें कि maharajganj सीट इंडी गठबंधन में कांग्रेस को दे दी गई है। कांग्रेस ने इस सीट से प्रदेश अध्यक्ष अखिलेश प्रसाद सिंह के बेटे आकाश प्रसाद सिंह को अपना उम्मीदवार बनाया है। छपरा से विधायक रह चुके हैं randhir singh. पहले चर्चा थी कि वे लोकसभा चुनाव में बतौर निर्दलीय उम्मीदवार उतरने की योजना बनाई थी, लेकिन अचानक उन्होंने अपना फैसला बदल दिया है और जेडीयू में शामिल होने का फैसला किया है। आरजेडी की प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा देने के बाद उन्होंने कहा है कि जिस समय बिहार में आरजेडी की 3 सीटें थीं, उस समय हमारे पिता prabhunath singh ने इसे 3 से बढ़ा के 23 सीटों कर दी थी। उन्होंने 2025 में विधानसभा चुनाव में इसका बदला लेने की मंशा जताई है। बता दें कि randhir singh आरजेडी के टिकट पर छपरा से विधायक रह चुके हैं। तो फिलहाल इस खबर में इतना ही। ऐसी तमाम खबरों की जानकारी के लिए आप देखते रहें ek news24 को। हमारा फेसबुक पेज को लाइक करें और यूट्यूब चैनल ek news24 को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।